जोहार दोस्तों, और आज हम लोग बात करेंगे कि झारखंडी मस्त बाहरी पस्त, और बहुत सारा चीज़ को जो है हम आपको बताएंगे। और ये जो है बहुत सारा लड़का का, का कहता है कि भैया आपका बात बात जो है सो सुन लिए, आप ये बताइए कि सरकार क्या चाहती है, माननीय मुख्यमंत्री क्या चाहते हैं। तो हम बोले कि तो, तो हमरा बाबा बागेश्वर बनना पड़ेगा, तबे ओकर हम मन के बात जान पाएंगे। आप आप ही बताइए ना भैया कि आपके दिमाग में क्या चल रहा है, आप बता पाइएगा। जब तक आप अभी मान लीजिए बाबूजी हमरा पर गुस्साए हुए हैं कि नहीं कुछ करना, तो उनका दिमागवा देखने से थोड़े पता चलेगा जी, या तुम्हारे दिमाग में मेरे प्रति क्या चल रहा है वो हम कैसे जानेंगे। सबको बोलता है मुख्यमंत्री की सोच रहा से बताओ, मुख्यमंत्री की सोच रहा से बताओ, सरकार की सोच रहा से बताओ, सरकार की सोच से बताओ। अरे भैया मेरे, आप ही बताओ, हम गलत हैं तो हमको बताओ। सरकार क्या सोच रहा है, ओकर दिमाग में क्या है, तो ये तरह जल्दी वैसा हम जानने वाला होते तो हम ज्ञानी नहीं हो जाते। आप ही बताइए, तो, तो सबको हमारे पास में चला आता। और अच्छा है कि हम लोग नहीं जानते हैं ये चीज को, हम दूसरा के दिमाग में। अब मान लीजिए कोनो लड़की है, ककरो से ककरा से बतिया रही क्या, और हम ओकर दिमाग में जान जाते हैं ये कैसन का कर रही है। या कोई लड़का है, अगर यदि वो कहाँ से क्या कर रहा है और ओकर दिमाग को हम पढ़ने जान जाते, तो समझिए क्या हो जाता है, ये पगलाइए न जाएगा वो आदमिया, उसका तो परिवार नहीं चल पाएगा। क्या कि वो क्या सोच रही है, वो क्या सोच रहा है, क्या उसका माँ बाप क्या सोच रहा है। अरे भैया, मैं सरकार के बारे में हम कह रहे हैं सरकार को कि हमारी क्या मांगे हैं उसको सुनिए। ये छात्र का जो आप जिंदगी बर्बाद कर दे रहे हैं, अब मैं बता रहा हूं, बहुत सारे लड़के ये भी लिखने लगते हैं, भैया हम अब ना पारबो, आप हमरा से सहल ना जाओ, हमार जिंदगी बर्बाद हो गलो, आप जो है हम बर्दाश्त नहीं करे पारबो। मित्रों, बर्दाश्त करना है सिस्टम के अनुसार ही। आपको बता रहे हैं कि अभी 40 डिग्री सेंटीग्रेड वह तापमान हो गया, तो क्या करिए, ये हम लोग धूप नहीं बर्दाश्त करबो, अब हम मर जीबो। ऐसा नहीं, हमारा शरीर धीरे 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 वह हो जाता है। मैं बता रहा हूँ, बहुत सारे छात्र जो है इस प्रकार का उनके हम दुख को बयां करते हैं और सरकार को ये आपके माध्यम से पहुंचाना चाह रहे हैं कि बहुत सारे लड़कों का जिंदगी सरकार बर्बाद कर रही है। नहीं अगर नौकरी देना होता तो पहले बोल देता खांटा खांटी की नौकरी नहीं देंगे। मैं बता रहा हूं, पीजीटी का जो एग्जाम देने के लिए बहुत सारे लड़के जो प्राइवेट स्कूल में पढ़ाया करते थे, जो कि वह सीजीएल का जो है वह वो तैयारी कर रहे हैं, वो कहीं ना कहीं वो लड़के, कहीं कोई इंजीनियरिंग के लड़के हैं, कोई वाई के, कोई बीएसएनएल में काम कर रहे हैं, कोई और कुछ में काम कर रहे हैं, सब काम धंधा छोड़ करके तैयारी में लग गया। आप बताइए कि दिसंबर में परीक्षा होने वाली थी, सितंबर में है सो लोग परीक्षा का तैयारी करने के लिए छुट्टी ले लिया और अभी तक वो लोग का परीक्षा और फार्म भराने का कोई ठिकाने नहीं है। अब वो सोच रहा है, मैंने बोले पूरे सांप चुचुंदर की हालत कि अगर यदि हम लोग वह वो ज्वाइन कर लेंगे फिर से उन्हें जा करके और कहीं एक एक महीना में ले लिया तब तो, तो हम बर्बाद हो जाएंगे। तो देखिए लेते हैं एक महीना। अब एक महीना के चक्कर में जो है सो बता रहे हैं ना कि सितंबर से लेकर के अभी तक बहुत सारे जो हमारे पीजीटी का तैयारी कर रहे हैं वो बच्चे जो कि प्राइवेट स्कूल में पढ़ा रहे थे वो वहाँ से जो है छोड़ छाड़ करके जो भी दस बीस हज़ार मिल रहा था, बहुत सारे बच्चे ट्यूशन पढ़ा रहे थे, बहुत सारे जो आ, क्या कहते हैं गार्ड का काम कर रहा था, बहुत सारा लोग जो जिधर उधर बिजनेस पानी बोल नहीं अबरी जो है सो सीजीएल आ गलो ये हो गलो। और एकर चलते जो हमार लड़का लोग बाहर का वह फार्म भरता नहीं है, वो सोचा झारखंडे में हमको नौकरी करना है, झारखंडे में हो जाएगा, पीजीटी हो जाए, सीजीएल हो जाए, जूनियर इंजीनियरिंग हो जाए। और जूनियर इंजीनियरिंग का लड़का लोग जो है मैं बता रहा हूँ वो भी मिला और बोला भैया क्या करें, ठेकेदारी पर भी उतर जाते, लाइसेंस बना लेते, सब चीज़ कर लेते, लेकिन जब तक उन्हें जाएंगे कहें यहाँ जेई का एग्जाम ले लेगा भैया तो हम पढ़ैया कैसे करेंगे। पहले भी पढ़ाई करके बता रहे हैं दो साल से जो जब से क्वेश्चन आउट हुआ था और तब से उसके दो महीना चार महीना पहले से लड़का का अभी तक स्थिति उसका जा करके देखिए, जो चालीस हज़ार पचास हज़ार लड़का जो भरे थे, अगर यदि सरकार उस तरह से मैंने बता रहे हैं सारा, और वो भी कंफर्मेशन नहीं लग रहा है, बाहरी वाला तो मस्त है, बता रहे हैं बाहरी वाला मस्त है, उसके खोने के लिए उसके पास है ही नहीं, खाली पाने के लिए वो तो अपने राज्य में भी देख रहा है, ओकर राज्य प्रॉपर वे में वहां नौकरी देख रहा है, होगा होगा, यहाँ झारखंड में फार्म भर देगा देगा, होगा होगा नहीं होगा कोई बात नहीं, वह जो ऐसे ऐसे करे। और हमारे लोग जो है सो और सब यही कर ले है कि भैया की होते, भैया की होते, और हमरा बोलता है कि सरकार वाला बतिया हमरा बता। अरे सरकार वाला बतिया हम जान जाते तो हमको क्यों बताते? और बताते हैं, हमको बोलता है काहे रोज वीडियो बनाते हैं। अरे हम वीडियो बनाते, तुम बताना, एक दिन को तुम कोई भी काम करके छोड़ दोगे, तुम कहाँ तक विकास करोगे उसे बताओ। मैं बता रहा हूं पूरे अभी भारत में लाखों लड़के, मैं अभी गया क्रिकेट का प्रैक्टिस करते हैं, क्या लाखों लड़के वह इंडिया टीम में सेलेक्ट हो जाएंगे कि ग्यारह गो होगा?
अभी जो है jamshedpur हो और कुछ भी, मैं कल आप आपको आज मैं वो मोराबादी में देखा कि बहुत सारे लड़के वह पुलिस का तैयारी कर रहे हैं और वो लोग अपना अपना कोचिंग सेंटर में जा करके पूरा दौड़ धूप मैंने वो फिजिकली फिट हैं, खाली परिवार जा करके पढ़ाई भी कर रहे हैं। जल्दी से सरकार निकाले वैकेंसी, फटाफट वो लोग वह फार्म भरेंगे और नौकरी का इंतजार कर रहे हैं सारे जवान लोग। तो कहीं ना कहीं जो है सरकार को ये जो है हम लोग वह क्यों दबाव बना रहे हैं, और निश्चित रूप से सरकार दबाव कम करने के लिए उल्टे बोलता है यूट्यूब बंद कर देंगे। यूट्यूब काहे बंद कर दीजिएगा? मैंने तोर खिलाफ कोई नहीं बोले, लोकतंत्र की हत्या कर दीजिएगा। आप गलत हो तो गलत हो, आप नहीं दे रहे नौकरी, आप झूठ बोल रहे हो। आप जो है सो पांच लाख नौकरी रोजगार का बात किए थे, हम लोग नहीं किए थे। और बता रहे हैं बाहरी लोग हमको कमेंटो खराब नहीं करता है, यहीं के लोग, बाहरिया को क्या मतलब है? वो सोच रहा है अगर आ गया तो उचंती आ गया, झारखंड सरकार दे दिया तो उचंती दे दिया, नहीं तो अपन वह राज्य है ये है। लेकिन यहां के लोग जो जलनपना, जलनपना जो है, यहां के लोग यहीं को मारने के लिए तैयार है। यहां इतनी ईर्ष्या है, इतनी ईर्ष्या, फलना बड़ा करो गोड़ा तीर, फलना ओकर नौकरी हो जी तो गोड़ा तीर, फलना वो नेता बनी तो गोड़ा तीर, बोल रहे ना ये ये टाना टानी चला रहा है। ये नहीं कि, कि ये बढ़िया जो बढ़िया काम करता है, हम ये नहीं करें, जो बढ़िया काम करता है उसका साथ दो, आगे बढ़ा, तब ना आगे बढ़ेगा जी। यहां पर तो, तो वह फिर वैमनस्यता, वह बोल, नहीं नहीं ये वह जब परीक्षा होने दीजिए, ये कर, हम परीक्षा कहाँ रोक रहे हैं, फार्म हम रोक दिए। जो संभावित तिथि जो बोला था, मैंने उनको बोला कि नहीं अभी दस दिन बढ़ा दीजिए, हम तो कह रहे हैं लीजिए, लेकिन ये बोलिए कि भारत का नागरिक के साथ साथ यहां पर बोलिए झारखंड का वासी होना चाहिए। और उसका जो है आप लोग पूरे तरह से बोलिए कि वो अपना आवासीय प्रमाण पत्र का या जाति प्रमाण पत्र का नंबर डाले, उसे बाद खोलना चाहिए। हम ये कह रहे हैं, सिर्फ इतना कह रहे हैं, हम परीक्षा थोड़े रोक रहे हैं, हम बाधित थोड़े कर रहे हैं। हम बता रहे हैं कि एक बार की हाईकोर्ट बोला तो ये तुरंत बोले कि हाईकोर्ट हमको फंसा दिया। दोसर को चीज वहां में हाईकोर्ट फंसाया था तखने बोला सुप्रीम कोर्ट जाएंगे, माल पूरा फरिया लिए। अभी काहे नहीं कर रहे हैं? अभी काहे नहीं बोले कि हम झारखण्ड के छात्रों के साथ कभी अन्याय नहीं होने देंगे, सुप्रीम कोर्ट जाना पड़ेगा, जहां जाना होगा, इंटरनेशनल न्यायालय में जाना होगा जाएंगे, लेकिन झारखंडी के अधिकार को नहीं खत्म होने देंगे। ये चीज काहे नहीं बोले थे वहां? नहीं, हम आपको तब आप वहां वोटिंग कराने लगे, जनता से पूछने लगे, यलूल जलूल करके आप टाइम बर्बाद किए, छह महीना बर्बाद कर दिए। छह महीना में तो सुप्रीम कोर्ट का डिसीजन आ जाता है। उसके बावजूद भी यहाँ का लड़का लोग इतना एकाग दूगो हरामी, एका दूगो, सब नहीं बोलिए, सब जो है हमारा बहुत बोल रहे हैं ना, फक्र करते हैं, फक्र करते हैं जी। हम अपने जितने भी सब्सक्राइबर है, जितने भी व्यूअर हैं, उन पर फक्र करते हैं कि आप लोग जागरूक हैं, चाहे वो सब्जी वाला हो, चाहे तो ठेला वाला हो, चाहे तो हमारा जितना पढ़ने वाला लिखने लड़का हो, ट्रक का ड्राइवर हो, या जो भी लोग हैं, या जो भी सब्जी तब्जी सब जब जितना झारखंडी प्रतिनिधि हो, वो सब सारा लोग जो है हम लोगों को हाथ से हाथ दे करके हमको आगे बढ़ाने का कोशिश करता है। क्या कि मनोज यादव जो है सो आप लोगों के लिए लड़ता है, आपकी लड़ाई लड़ता है। आप कैसे सकुशल रहो, मैं उसकी वह कामना करता हूँ। आप देखे होंगे बहुत ही दिनों से सिर्फ आप कैसे वहाँ पर हो, और आज मुझे खुशी इस बात की है कि भले मैं नौकरी नहीं कर पाया, लेकिन नौकरी का अलग जगाते जगाते आज पूरे झारखण्ड के लोग जो है सो ये बोलते हैं कि मनोज यादव एकमात्र ऐसा आदमी है जिसमें ईमानदारी है और लड़ रहा है। भले हम लोग इसके साथ बेईमानी कर दें, लेकिन ये अपना ईमानदारी नहीं छोड़ेगा। मित्रों, मैं आप लोगों से अनुरोध करता हूं कि दो कदम अगर यदि आप बता रहे हैं कि आप जैसा विचार रखोगे दुनिया वैसे ही आपको देखी थी दिखेगी। जैसा कि आप जानते हैं, दुर्योधन को कृष्ण भगवान ने बोला कि जाओ एक ईमानदार आदमी खोज के ले आओ, तो वो आया और बोला कि दुनिया में कोई ईमानदार नहीं है। और युधिष्ठिर को बोले कि जाइए आप एगो बेईमान आदमी खोज करके लाइए। युधिष्ठिर गए और वापस आए, बोला कि दुनिया में कोई बेईमान नहीं। मेरे मित्रों, ऐसी बात नहीं कि दुनिया में कोई बेईमान नहीं होगा या कोई इंसान नहीं होगा, लेकिन दोनों का अपना अपना नजरिया। दुर्योधन को एक भी इंसान आदमी नहीं दिखा, क्योंकि दुर्योधन अपने नजरिए से देख रहा था, और युधिष्ठिर को एक भी बेईमान आदमी नहीं मिला, क्योंकि उनको जो है वो अपने इंसानियत की नज़रिए से देख रहा था। मैं बता रहा हूँ, आप लोग पढ़े लिखे हो, जागरूक हो, और सबसे बड़ी बात है, अरे आप, आप जब ग्रेजुएट हो जाते हैं, जानते हैं कि नहीं, प्रतिष्ठा, प्रतिष्ठा आनी सरकार के द्वारा आपको प्रतिष्ठा दी गई।
लेकिन कुछ लड़के वह प्रतिष्ठा को जो है बर्बाद करने के लिए तुले हुए हैं, वह प्रतिष्ठा को और उस पढ़ाई को बर्बाद करने के लिए तुले। अगर आप पढ़े लिखे हो, समझदार हो, तो समाज को आगे बढ़ाने की बात करो, धकेलने का बात मत करो। और मैं बता रहा हूँ, आपकी नौकरी के लिए मुझे जो भी आप लोग देख रहे हैं कि किस प्रकार से सारे लोग प्रयास कर रहे हैं, और आपको भी करना है, अपने विधायक को आपको भी जो है जा कर के बोलना है कि आप साठ चालीस के समर्थन में है कि नहीं है। हो सके तो मुखिया, हो सके तो पंचायत समिति, हो सके तो जिला परिषद प्रमुख, सारे लोगों को जो है, या जिला परिषद अध्यक्ष जो होते हैं उन लोगों से भी लिखा करके इस बात का जो है एक पूरी तरह आप देख रहे हैं साठ चालीस पर गाना बनने लगा। ये फक्र की बात नहीं है, साठ चालीस पर गाना बनने लगा, वीडियो बनने लगा। अब तो घर घर तक पहुंचाना है। अरे कौन पहुंचाएगा? आप पढ़े लिखे हैं। एक अगर यदि लड़का अगर वह कंपटीशन का तैयारी करता है तो वो अपने गांव में बोल ही सकता है कि सरकार के साठ चालीस ले आया, जो कि बहुत गड़बड़ है। एक अगर यदि है, आप मेरे वीडियो को उन लोगों को दिखाइए कि ऐसा है, ऐसा करते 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 आप बता रहे हैं साढ़े तीन करोड़ में पहुंचेंगे। और सरकार को तो हर हाल में आप लोगों को नौकरी देना पड़ेगा, यहीं के लोगों को नौकरी देना पड़ेगा। धन्यवाद।